Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, Badminton की रूल्स, मेजरमेंट्स एंड अंतर्राष्ट्रीय संगठन एंड उसके कप, ट्रॉफियाँ, शब्दावलियों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने रख रही हूँ। एंड सभी क्वेश्चंस को ध्यानपूर्वक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा दोस्तों। एंड यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQ question के भी हैं और चैप्टर वाइज MCQ का प्रैक्टिस भी कराया गया है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि Badminton कोर्ट की डबल्स के लिए लंबाई कितनी होती है? तो Badminton कोर्ट्स की कोर्ट जो होता है उसका ग्राउंड होता है, उसकी डबल्स के लिए लंबाई जो होती है चौवालीस फीट होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Badminton कोर्ट की डबल्स के लिए चौड़ाई कितनी होती है? तो बीस फीट होता है। कितना होता है? बीस फीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Badminton कोर्ट की सिंगल के लिए चौड़ाई कितनी होती है? तो सिंगल के लिए चौड़ाई सत्रह फीट होता है। जैसा कि दोस्तों Badminton कोर्ट जो होता है सिंगल्स के लिए उसकी कोर्ट की लंबाई चौड़ाई चौवालीस गुणे सत्रह हो गया, सत्रह फीट, एंड डबल्स के लिए चौवालीस गुणे बीस फीट, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, Badminton कोर्ट की मार्किंग में लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो जो Badminton कोर्ट बनाने के लिए मार्क किया जाता है वो चार सेंटीमीटर चौड़ा होता है, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि आपको ये ध्यान रखना है कि Badminton कोर्ट का ही सबसे कम होता है चार सेंटीमीटर जो उसकी मार्किंग लाइन की जाती है, जबकि फुटबॉल का सबसे चौड़ा होता है। सबसे ज़्यादा चौड़ा किसका होता है? फुटबॉल का, क्योंकि फुटबॉल साढ़े बारह सेंटीमीटर का होता है उसकी मार्किंग लाइन की चौड़ाई मोटाई जो होती है। एंड उसके बाद Hockey का होता है, Hockey का साढ़े सात सेंटीमीटर। एंड नेक्स्ट है दोस्तों, Badminton नेट की चौड़ाई कितनी होती है? तो Badminton नेट की चौड़ाई जो होती है दो फीट, यानी ढाई फीट तक भी होता है, छिहत्तर सेंटीमीटर। यहाँ पे दो फीट दिया है, दो फीट सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, Badminton नेट की लंबाई कितनी होती है? तो जो Badminton नेट होती है, जैसे कि मैदान की चौड़ाई ही होती है बीस फीट, तो उससे ज़्यादा तो नेट हो नहीं सकता। तो यहाँ पे आप इस बात को ध्यान में रखकर, तो Badminton नेट की चौड़ाई कितनी होती है? बीस फीट होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, Badminton नेट में खाने का आकार कितना होता है? तो Badminton नेट में जो खाने होते हैं उसका आकार कितना होता है? पंद्रह से बीस एम एम। तो इस प्रकार आपने देखा कि Badminton नेट की लंबाई 20 फीट और चौड़ाई दो फीट हुआ। नेक्स्ट दोस्तों, Badminton पोल की ऊंचाई कितनी होती है? तो Badminton पोल की ऊंचाई 1.55 मीटर होता है। ठीक है, नेक्स्ट है बैक गैलरी की चौड़ाई कितनी होती है? तो जो ग्राउंड होता है उसके बैक गैलरी की चौड़ाई होती है, बैक गैलरी जो होता है वह ढाई फीट होता है। कितना होता है? ढाई ढाई फीट यानी कि छिहत्तर सेंटीमीटर। नेक्स्ट, Badminton खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? जैसा कि दोस्तों इसमें सिंगल्स के लिए एक, डबल्स के लिए दो खिलाड़ी एक एक तरफ होते हैं। इस प्रकार बैक गैलरी जो होता है आपका ढाई फीट यानी कि छिहत्तर सेंटीमीटर होता है। और साइड गैलरी पूछेगा तो एकल के लिए उसकी चौड़ाई डेढ़ फीट यानी कि छियालीस सेंटीमीटर और डबल के लिए ढाई फीट यानी कि छिहत्तर सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, शॉर्ट सर्विस लाइन पोस्ट से कितनी दूरी पर होती है? तो जो शॉर्ट सर्विस लाइन होती है वह पोस्ट लाइन से छः साढ़े छः फीट होती है, यानी कि साढ़े छः फीट होती है। कितना होती है? साढ़े छः फीट यानी कि one point nine eight metre. Next है दोस्तों, अमृत दीवान खिला खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है? तो अमृत दीवान खिलाड़ी Badminton से संबंधित है। नेक्स्ट है, सैयद मोदी खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है? तो सैयद मोदी जो है वो Badminton से संबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों, लेट किस खेल से संबंधित है? तो लेट शब्द हो गया, फॉल्ट हो गया, लव हो गया, ये सब है आपके Badminton से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Badminton में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे दिया गया? तो कौन विजेता था प्रथम अर्जुन पुरस्कार Badminton में? N M Natekar and Meena Shah. Next है दोस्तों, Badminton में दूसरा अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन था? तो दूसरा अर्जुन पुरस्कार विजेता था दिनेश खन्ना। नेक्स्ट है, निम्न में से Badminton से संबंधित नहीं है। ऑप्शन है ले, ड्रॉप, थ्रो, लॉ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये देखना चाहिए कि जो थ्रो शब्द है वह बास्केटबॉल से रिलेटेड है, तो यहाँ पे थ्रो शब्द नहीं होगा। उसके अलावा ले, ड्रॉप, लॉ आपका Badminton से संबंधित है। जैसे कि दोस्तों Badminton में कौन कौन सी शब्दावलियां हैं एक नज़र उस पर डालते हैं। जैसे कि फॉल्ट हो गया, लव, लेट, फ्लाइट, ड्रॉप, लव, शटल लॉग आदि शब्द जो है वह Badminton से संबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों, Badminton में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे मिला? तो एस एम आरिफ को 2000 में मिला। नेक्स्ट है, Badminton का अंतरराष्ट्रीय स्टेडियम भारत में कहाँ पर है? तो इंदिरा गांधी स्टेडियम है नई दिल्ली में। नेक्स्ट दोस्तों, Badminton किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ऑप्शन है भारत, पाकिस्तान, इंग्लैंड, मलेशिया। जैसे कि आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान दोनों का Hockey है एंड इंग्लैंड का क्रिकेट है। तो Badminton किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो मलेशिया का। किस देश का है? मलेशिया का, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, Badminton के खिलाड़ी को क्या कहा जाता है? तो इसके खिलाड़ी को शटलर्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? शटलर। एंड दोस्तों, बास्केटबॉल के खिलाड़ी को केजर्स बोला जाता है और टेबल टेनिस के खिलाड़ी को पैडलर्स बोला जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। और कुश्ती के खिलाड़ी को गेपलर्स बोला जाता है। तो शटलर्स जो है Badminton और टेनिस दोनों के खिलाड़ी को बोला जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? तो यह Badminton विश्व कप टीम विजेता से संबंधित है। नेक्स्ट है, रहमतुल्लाह कप किस खेल से संबंधित है? तो यह Badminton राष्ट्रीय पुरुष टीम से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, Badminton खेल से कौन संबंधित है? ऑप्शन है Chadha cup, Konica cup, Yonex cup. तो दोस्तों ये तीनों आपके Badminton से संबंधित है, उपरोक्त सभी सही भी हो जाएगा। नेक्स्ट है, Badminton खेल से कौन संबंधित है? Narang cup, Shafi Qureshi cup, chairs cup. तो ये तीनों आपका संबंधित है Badminton से, तो यहाँ पे भी उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, Badminton खेल से कौन संबंधित है? China cup, federation cup, A and B दोनों, कोई नहीं। तो यहाँ ए एंड बी दोनों सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है ऐसा दोस्तों, तो यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना है कि कौन कौन सा कप एंड ट्रॉफी है Badminton से रिलेटेड। जैसा कि आप देखिए, Rahmatullah cup, Narang cup, Chadha cup, Shafi Qureshi cup and Thomas cup, Uber cup. Thomas cup दोस्तों पुरुषों के लिए खेला जाता है, जो वर्ल्ड लेवल पर खेला जाता है, 1948 से शुरुआत है। उबेर कप महिलाओं के लिए उन्नीस सौ सत्तावन से शुरुआत है। अब यह प्रत्येक दो वर्ष पर होता है। एंड उसके अलावा आपका Yonex cup, Amrit Diwan cup, Agarwal cup, Asia cup, Sudirman cup, Konica cup, Mayers cup आदि इसके अंतर्गत कप आते हैं, जिसमें से आपका पुरुषों के लिए थॉमस कप ये विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा, महिलाओं के लिए Uber cup and Narang cup आपका जूनियर टीम पुरुष के लिए, चड्ढा कप महिला टीम के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसे द्रोणाचार्य, अर्जुन, राजीव गांधी खेल रत्न तीनों पुरस्कार मिल चुके हैं? तो वो है आपका श्री गोपी चंद पुलेला। जो पुलेला गोपी चंद जी हैं, ये Badminton के कोच भी हैं और सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी भी हैं और ये पीवी सिंधु के कोच भी रहे हैं। और दोस्तों जैसे कि इसमें श्री प्रकाश पादुकोण जी जो हैं, ये प्रकाश पादुकोण Badminton खेल से संबंधित हैं और वर्ष 1980 में ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप का खिताब जीतकर यह कारनामा करने वाले प्रथम भारतीय बने। यानी कि दोस्तों क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन बने, तो प्रकाश पादुकोण। कब? 1980 में। और 1982 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट दोस्तों, Badminton के इंडोर स्टेडियम के छत की ऊंचाई कितनी होती है? तो इसके इंडोर स्टेडियम के छत की ऊंचाई 9 मीटर होती है और वहीं बास्केटबॉल पूछेगा तो 7 मीटर हो जाएगा, वॉलीबॉल पूछेगा तो साढ़े बारह मीटर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।